हेलो बच्चों, आज हम पाठ 16 भाग 2 कुछ सामान्य रोग के बारे में पढ़ेंगे। कौन-कौन से और भी रोग हैं जिसे हमें जानना चाहिए कि इसके कारक कौन-कौन से हैं, इसके लक्षण क्या हैं और इससे बचने के कौन-कौन से उपाय हैं। तो आज हम सबसे पहले जानेंगे टाइफाइड। तो आपने कई बार सुना होगा टाइफाइड रोग के बारे में। इसे मोती झरा या मियादी बुखार भी कहते हैं। ये जिस जीवाणु से होता है उस जीवाणु का नाम है साल्मोनेला टाइफी। क्योंकि टाइफाइड शब्द है देखिए, तो आप आराम से याद कर सकते हैं। टाइफाइड रोग को फैलाने वाले जो जीवाणु हैं वो हैं साल्मोनेला टाइफी। इसका कारण क्या है? तो रोगग्रस्त जो रोगी हैं उसके थूक है, उल्टी, मलमूत्र, इन सब में इसके जीवाणु होते हैं जो मक्खियों के द्वारा भोजन एवं जो जल स्रोत हैं उसमें पहुंचकर उसे दूषित कर देते हैं। अब इस दूषित भोजन या जल का प्रयोग जब हम करते हैं या कोई भी स्वस्थ व्यक्ति करता है तो उसके आंत में ये पहुंच जाते हैं और उसकी दीवार को क्षतिग्रस्त कर देते हैं, जिससे रोगी को लगातार बुखार रहता है। इस रोग के कारण जो आंत है वो तो प्रभावित होता ही है, साथ ही साथ प्लीहा और जो पित्ताशय है वो भी प्रभावित होते हैं। टाइफाइड के लक्षण, सबसे पहला इसका लक्षण है कि रोगी को लगातार सरदर्द रहता है और बुखार दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जाता है। दूसरे सप्ताह में तेज बुखार रहता है और तीसरे और चौथे सप्ताह में बुखार कम होता जाता है और एक निश्चित समय के बाद ये बुखार चढ़ता है और फिर उतरता है। तो ये चूँकि एक निश्चित समय के बाद बुखार चढ़ता है फिर उतरता है तो इसे मियादी बुखार के नाम से भी जाना जाता है। उदर के ऊपरी भाग में गुलाबी रंग के चकत्ते बन जाते हैं और धीरे-धीरे जो मरीज़ की नब्ज है वो धीमी होने लगती है, ये भी एक लक्षण है। रोगी को बेचैनी होता है, सिर, शरीर एवं आमाशय में दर्द रहता है, पतले दस्त होने लगते हैं और कई बार रक्त वाहिनियों में रक्त जमने की संभावना भी बढ़ जाती है। दो या तीन सप्ताह के बाद जो अस्थि मज्जा है या जिसे हम बोन मैरो कहते हैं, प्लीहा, जो पित्ताशय है, ये सभी संक्रमित हो जाते हैं और संक्रमित होने से दोबारा फिर से टाइफाइड होने की संभावना जो है बढ़ जाती है। टाइफाइड से बचाव के बहुत सारे उपाय हैं बच्चों, आपको ये सभी जानने चाहिए क्योंकि हमने शुरू में ही पढ़ा कि स्वस्थ मनुष्य यदि है तो वो अपने सारे कार्यों को बहुत अच्छी तरह से कर पाते हैं। रोगग्रस्त मनुष्य अपने कार्यों को अच्छी तरह से नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनका शरीर ही अक्षम हो जाता है, करने लायक नहीं होता है। हमें प्रारंभ से ही एक अच्छे जीवन शैली को अपनाना ही चाहिए। तो उसके अंतर्गत सबसे पहला पॉइंट है कि रोगी को उचित भोजन, उबला जल एवं पर्याप्त आराम देना चाहिए।
दूसरा है कि भोजन को मक्खियों से बचाना चाहिए और रोगी के जो मल हैं उसका उचित निवारण करना चाहिए, अर्थात कहीं गड्ढे में डाल देना चाहिए या दूर कहीं पर इस मल का निस्तारण करना चाहिए। रोगी द्वारा जो प्रयुक्त वस्तुएँ होती हैं उसे बार-बार डेटॉल से धोना चाहिए और धूप में सुखाना चाहिए, तभी उसका प्रयोग करवाना चाहिए। रोगी के जो थूक हैं, उल्टी हैं या दस्त हैं, इन सबको राख और चूना डालकर भूमि में गाड़ देना चाहिए ताकि कोई भी स्वस्थ व्यक्ति इसके संपर्क में न आ सके। रोगी को टीएबी का जो टीका है वो लगवाना चाहिए। ये लगभग तीन वर्ष तक रोगी को सुरक्षा दे सकते हैं। प्रतिजैविकों या एंटीबायोटिकों के प्रयोग से भी इस रोग का नियंत्रण किया जा सकता है। अब हम जानेंगे कि रोगाणु या पैथोजन क्या होते हैं। तो रोग उत्पन्न करने वाले जो सूक्ष्म जीव होते हैं उन्हें हम रोग उत्पादक सूक्ष्म जीव कहेंगे और यही पैथोजन कहलाते हैं। हैजा, तपेदिक, टाइफाइड सूक्ष्मजीवी बैक्टीरिया द्वारा होने वाले संक्रामक रोग होते हैं। बैक्टीरिया या जीवाणु जिसे हम कहते हैं, तो इनके द्वारा जो होने वाले रोग होते हैं, हैजा है, तपेदिक है, टाइफाइड है, ये सभी होते हैं। संक्रामक रोगों से बचने के कुछ उपाय हमें अवश्य ही जान लेना चाहिए और आजकल आप लोग सभी बहुत ज़्यादा परिचित हैं इस शब्द से कि हाथों को अच्छी तरह से धोना चाहिए, बार-बार हाथों की सफाई करनी चाहिए, साबुन से धोना चाहिए और हमें अच्छी-अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए, बीमारियों को दूर भगाना चाहिए। अब हम जानेंगे एक और रोग के बारे में, ये है मलेरिया। तो आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं कि मलेरिया किसके कारण होता है, तो मच्छर के काटने से होता है, लेकिन वास्तव में मलेरिया होता कैसे है ये हम आज जानेंगे। तो मच्छर की एक प्रजाति है एनाफिलीज, है ना, तो ये मादा होती है और इसके काटने से मलेरिया रोग होता है। तो ये जो मादा एनाफिलीज मच्छर होती है उसके लार में प्लाज्मोडियम नामक परजीवी प्रोटोजोआ पाए जाते हैं। जब ये मादा एनाफिलीज मच्छर किसी स्वस्थ मनुष्य का रक्त चूसती है, है ना, तो उसके जो प्लाज्मोडियम है वे स्वस्थ मनुष्य के रक्त में पहुँच जाते हैं और जो लाल रुधिर कणिकाएँ होती हैं और यकृत की जो कोशिकाएँ होती हैं उसको नष्ट कर देते हैं। बहुत ज़्यादा संख्या में जो लाल रुधिर कणिकाएँ होती हैं वो नष्ट होने लगती हैं, तो इसके नष्ट होने से एक हीमोजाइन नामक विषैला पदार्थ उस स्वस्थ मनुष्य के शरीर में तैयार होने लगता है और इसी हीमोजाइन के बनने के कारण स्वस्थ मनुष्य जो है उसमें कपकपी देकर तेज से बुखार आने लगता है। तो मलेरिया का जो सबसे मुख्य लक्षण है वो यही है कि अचानक से ठंड एवं कपकपी के साथ बुखार आना।
दूसरा है कि सिर एवं शरीर में दर्द होना, अकड़न होना, यानी ऐंठन होता है, दर्द होता है शरीर में, पसीने के साथ कई बार बुखार उतर भी जाता है, शरीर में रक्त की कमी होती है। क्यों? क्योंकि आपने देखा कि किस प्रकार से ये लाल रुधिर कणिकाओं को धीरे धीरे नष्ट करने लगती हैं, तो इस तरह से रक्त की कमी भी होने लगती है। मलेरिया के कई जो लक्षण हैं उसमें हम देखते हैं कि प्रतिदिन ज्वर का आक्रमण होता है, तो तीसरे दिन या दो दिन छोड़कर ये ज्वर दिन छोड़ छोड़कर भी हो सकते हैं। रोगी का मुंह सूखने लगता है, उसे प्यास लगने लगती है, उसका चेहरा लाल दिखाई देने लगता है, रोगी का जो यकृत है और जो तिल्ली है उसमें सूजन आने लगती है और इसका आकार बढ़ जाता है। तो देखिए आप इस चित्र के आधार पर भी याद कर सकते हैं कि कौन-कौन से मुख्य मुख्य लक्षण हैं। एक तो बुखार दर्द होना, ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार का होना, सर दर्द रहना, पूरे शरीर में ऐंठन के साथ दर्द का होना और मिचली और उल्टी का होना। मलेरिया के जो लक्षण हैं आप देखिए यहाँ पर चित्र के माध्यम से आप समझ सकते हैं। यहाँ देखिए आँखों में सूजन आ सकती है, बार-बार बहुत तेज़ी से बुखार आता है। तो कैसे, जब तेज़ी से बुखार आता है तो हमें पट्टी लगाया जाता है ना ठंडे पानी से। मच्छर के काटने से ये रोग होता है, आप ऊपर वाले चित्र के अनुसार देखिए। तो डब्ल्यू एच ओ या जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसकी सहायता से राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन योजना पूरे विश्व में चलाया जा रहा है। इसके अंतर्गत ये प्रयास किया जाता है कि जो रक्त में मलेरिया की जांच की जाए और संक्रमण यदि है किसी व्यक्ति को तो उनके संक्रमण को दूर करने के लिए क्लोरोक्वीन नामक जो दवाई है उसकी 600 सौ एम जी की एक टिकिया पहले दिन और उसके बाद लगभग 15 एम जी की एक टिकिया प्रतिदिन के हिसाब से लगातार चार दिनों तक देने का प्रयास किया जाता है, ताकि मलेरिया के ग्रस्त जो रोगी हैं वे जल्दी से जल्दी ठीक हो सकें। मलेरिया के बचाव के कौन-कौन से उपाय हैं? सभी आप लोग घर में जब सोते हैं तो मच्छर न काटें, इसलिए आप मच्छरदानी के अंदर ही सोते हैं, मच्छरदानी लगाते हैं। मच्छरदानी इसलिए लगाया जाता है ताकि मच्छर हमें रात को सोते समय न काटें। प्रत्येक मच्छर के काटने से हमें मलेरिया हो ऐसा आवश्यक नहीं है। जो एनाफिलीज मादा मच्छर होती है उसके काटने से ही मलेरिया होती है। तो घरों में जालियाँ लगाई जाती हैं, खिड़कियों में, दरवाज़ों में भी कई बार लगाते हैं, वेंटिलेशन होता है उसमें लगाते हैं, ताकि जो बाहर से मच्छर है वो अंदर प्रवेश न कर सके।
बर्तन आदि में यदि पानी जमा है घर में तो ये कोशिश की जाती है कि बार बार उस पानी को बदला जाए और जमा करके ना रखा जाए। साथ ही साथ नीम की पत्तियों का धुआँ देना चाहिए जिससे मच्छर को दूर भगा सकें। संग्रहित जल को हमेशा प्रयास करें कि ढक कर रखें। कई बार छोटे तालाबों में जहाँ पे पानी जमा है वहाँ पर भी मच्छर होने की संभावना बढ़ जाती है, तो ऐसी जगहों पर मछलियाँ डालकर रखना चाहिए। अनावश्यक जल जमा नहीं होने देना चाहिए। कई बार जो रुका हुआ जल होता है उसकी सतह पर तेल या इंजन का जला हुआ जो तेल है वो डाल दिया जाता है, जिससे वहाँ पर मच्छर के पनपने की संभावना कम हो जाती है। कई बार मिट्टी तेल भी डाल दिया जाता है अपने आसपास घरों के जो गड्ढे होते हैं वहाँ पर, ताकि उसमें जो मच्छर है वो ना पनप सके। अब हम जानेंगे कि एक और प्रकार का रोग है जो मच्छर के कारण होता है, वो कौन सा रोग है? फाइलेरिया, जिसे हाथी पाँव भी कहा जाता है या फाइलेरियासिस भी कहा जाता है। ये जो रोग है ये क्यूलेक्स मच्छर के काटने से होता है। इस रोग के कृमि यानी वाउचेरिया ब्रैंकपटाई जीवित और अजीवित दोनों अवस्थाओं में रोग को उत्पन्न करते हैं। जीवित अवस्था में ये जो कृमि हैं वो लिम्फ वाहिनियों एवं ग्रंथियों में प्रवेश करते हैं और हानिकारक उपापचयी पदार्थ का स्राव करने लगते हैं। इसके कारण जो लिम्फ वाहिनी की कोशिकाएँ होती हैं वो विभाजित होने लगती हैं। इनके विभाजित होने के कारण ये गुहा को बंद कर देती हैं, जिससे खुजली होने लगती है और धीरे-धीरे जो पाँव है वह मोटा होने लगता है और यह रोग हाथी पाँव रोग कहलाता है। फाइलेरिया रोग के कौन-कौन से लक्षण हैं? तो सबसे पहला नाम से ही स्पष्ट है, हाथी पाँव। मतलब एक पाँव आप देखिए किस तरह से मोटा हो गया, जैसे हाथी के पाँव होते हैं उस तरह का हो गया। तो रोगी को इस बीमारी के कारण लगातार बुखार रहता है और पैर में जहाँ पर ये रोग हुआ है वो खुजली उसमें बनी रहती है। रोगी व्यक्ति का जो यकृत है, प्लीहा है, अंडकोश है, पैर है, ये सब फूल जाते हैं और फूल के वहाँ पर रसौली बन जाती है। पैर फूल कर सामान्य से बहुत अधिक मोटा हो जाता है, तो इसे हम एलिफेंटियासिस या हाथी पाँव भी कहते हैं। फाइलेरिया से बचने के भी वही वही उपाय हैं, हमें मच्छरों से बचना है। सबसे पहला जो इसका उपाय है वो यही है कि हमें मच्छरदानी लगाकर प्रतिदिन सोना चाहिए, क्योंकि हम तो नहीं जानते कि कौन सा मच्छर मलेरिया के लिए है और कौन सा मच्छर क्यूलेक्स जो है वो फाइलेरिया के लिए है, तो हमें कौन सा काटने वाला है ये हमें पहले से पता नहीं है, तो हमें उपाय करना है बचने का। तो सबसे पहला यही उपाय है घरेलू कि हम मच्छरदानी लगाकर घर में सोएं।
जो मच्छर उत्पन्न होने वाली जगह है वहाँ पर मिट्टी का तेल या इंजन का तेल, जो बचा हुआ तेल होता है, ये सब डाल देना चाहिए ताकि मच्छर के जो अंडे हैं, लार्वा हैं तथा मच्छरों को यहाँ पर जो भी पनपते हैं उन्हें नष्ट करने का प्रयास लगातार हमें करते रहना चाहिए। डीईसी या डाईइथाइल कार्बामाजीन की खुराक अवश्य लेना चाहिए और ये ध्यान रखना चाहिए कि कौन-कौन से लोग हैं, कौन-कौन से वर्ग हैं जिन्हें डीईसी नामक जो दवाई है वो नहीं लेना चाहिए। ये है सबसे पहला कि दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों को नहीं लेना चाहिए, गर्भवती महिलाओं को ये नहीं सेवन करना चाहिए, अत्यंत बीमार जो व्यक्ति हैं उन्हें भी नहीं लेना चाहिए और जो अस्पताल में भर्ती हैं उन्हें भी डीईसी की खुराक नहीं लेनी चाहिए। चलिए अब हम जानते हैं कि किस मच्छर से कौन सी बीमारी होती है। सबसे पहले देखिए एडीज़, इससे होने वाली जो बीमारी है वो है चिकनगुनिया, डेंगू बुखार, लिम्फेटिक फाइलेरिया, रिफ्ट वैली बुखार, पीला बुखार या पित्त ज्वर जिसे कहते हैं और जीका। एनाफिलीज जैसा हमने अभी देखा, मलेरिया एनाफिलीज के कारण, लिम्फेटिक फाइलेरिया प्रायः अफ्रीका में देखा जाता है, क्यूलेक्स मच्छर के कारण जो अभी हमने देखा फाइलेरिया एक रोग है, जापानी encephalitis, lymphatic filaria, West Nile fever, ये सभी क्यूलेक्स मच्छर के काटने से हो सकते हैं। इस पाठ में हमने सीखा कि रोग उत्पन्न करने वाले जो सूक्ष्म जीव होते हैं उसे रोग उत्पादक सूक्ष्म जीव कहते हैं। मलेरिया के रोगाणुओं के वाहक मादा एनाफिलीज मच्छर हैं। फाइलेरिया क्यूलेक्स मच्छर के काटने से होता है। पानी को उबालकर पीना सबसे सुरक्षित उपाय है। सभी बच्चों को समय-समय पर विभिन्न रोगों हेतु टीकाकरण अवश्य कराना चाहिए। तो बच्चों, आप लोग अपने घर में अपने माता-पिता से ज़रूर पूछिए कि आपको कौन-कौन से टीके अब तक लगे हैं, जो नहीं लगे हैं वो ज़रूर लगवाइए। डॉक्टर की सलाह व जानकारी के बिना किसी भी प्रकार की दवा का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। सदैव डॉक्टर की सलाह से ही हमें कार्य करना चाहिए। जो भी बीमारी है उससे संबंधित दवा ही हम प्रयोग करें, ये देखना चाहिए। घर में या आसपास मोहल्ले में या गांव के लोगों को यदि कोई रोग है तो उन्हें उपचार के लिए प्रेरित करना चाहिए। साथ ही साथ हमें प्रयास करना चाहिए कि अपने आसपास घरों में या फिर मोहल्ले में कहीं यदि जल इकट्ठा है तो उसको कैसे हम उपचारित कर सकें ताकि उसमें मच्छर ना पनपे, ऐसा प्रयास हमें करते रहना चाहिए। बच्चों, इस पाठ में जिन रोगों के बारे में हमने पढ़ा उसी से संबंधित प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं। आप इसे ज़रूर हल करिए और बहुत सारे जो उपाय हैं बचने के रोग से वो कॉमन हैं, आपको आराम से याद भी हो जाएंगे और आप समझ के पढ़ेंगे तो आसानी से आप लिख भी सकते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, टी ए बी का टीका किसके लिए लगाया जाता है? प्रश्न दूसरा, यदि आपके घर के आसपास गड्ढे हैं, पानी भरा हुआ है, मच्छर भी बहुत हैं, तो आपको कौन-कौन से रोग हो सकते हैं? प्रश्न तीसरा, मलेरिया फैलने के प्रमुख कारण कौन-कौन से हैं? प्रश्न चौथा, मलेरिया के रोगाणु एवं वाहक के नाम लिखिए। प्रश्न पांचवा, टाइफाइड का संक्रमण कैसे होता है? प्रश्न छठवां, टाइफाइड शरीर के किन अंगों को प्रभावित करता है? ये सभी हमने लक्षण में पढ़े हैं बच्चों। आप फिर से वीडियो को देखिए और प्रश्नों को बनाने का प्रयास करिए। सभी प्रश्नों का उत्तर आपको इस वीडियो में ज़रूर प्राप्त होगा और उम्मीद है कि इन सभी रोगों के बारे में जो आपने जाना, इसे आप अपने घर में भी देखेंगे कि किस तरह से हम बच सकते हैं विभिन्न प्रकार के अच्छी अच्छी आदतों को अपनाकर, स्वच्छ एवं ताज़ा भोजन करके, स्वच्छ पानी का प्रयोग करके और घर के वातावरण को, अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रख के हम कैसे बच सकते हैं बीमारियों से, ये सब चीज़ें आपने सीखी और इसे अपने जीवन में आत्मसात करने का प्रयास करिए बच्चों, तभी हमारा विज्ञान पढ़ना बहुत ही सार्थक होगा। जब आप इसे अपने जीवन में अप्लाई करेंगे तो स्वस्थ रहिए, खुश रहिए और पढ़ते भी रहिए।